हेलो Dosto Aaj ke es video me हम लोग सीखेंगे कि जो labh aur hani की प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, एक वस्तु को आठ सौ रुपये में खरीद कर नौ सौ बीस रुपये में बेचा गया, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए जितना रुपए में वस्तु को खरीदते हैं उसको कहा जाता है क्रय मूल्य, और देखिए जितना रुपए में वस्तु को बेचा जाता है उसको कहा जाता है विक्रय मूल्य। देखिए लाभ प्रतिशत को निकालने के लिए आपको सबसे पहले लाभ को निकालना होगा। देखिए लाभ को निकालने के लिए आपको बड़ा संख्या में से छोटा संख्या को घटाना है। यानी देखिए हम लोग 920 में से 800 को घटाएंगे। देखिए अगर आप लाभ का फार्मूला जानना चाहते हैं तो इसका फार्मूला होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। देखिए 920 में से 800 को घटाने पर यह बचेगा 120 रुपये। यानी देखिए 800 रुपये की वस्तु को 920 रुपये में बेचा गया तो 120 रुपये का लाभ हुआ। अब देखिए यहाँ पर लाभ का प्रतिशत को निकालना है, तो यहाँ पर हम लोग देखिए सबसे पहले लिखेंगे लाभ प्रतिशत बराबर, इसका देखिए फार्मूला होता है लाभ गुना सौ और इसके बटा में होता है क्रय मूल्य। देखिए यह फार्मूला होता है लाभ प्रतिशत को निकालने के लिए। यहाँ पर देखिए लाभ निकल कर के आया है एक सौ बीस रुपये और देखिए गुना में है सौ और इसके बटा में लिखना है क्रय मूल्य को। देखिए क्रय मूल्य यहाँ पर दिया हुआ है वह है आठ सौ रुपये। यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा, दो से आठ को काटे यह कटेगा चार बार में, दो से एक सौ बीस को काटे यह कटेगा साठ बार में, चार से साठ को काटे यह कटेगा पंद्रह बार में। यानी देखिए लाभ प्रतिशत कितना निकल करके आ गया, वह आ गया पंद्रह प्रतिशत की। यानी देखिए आठ सौ रुपये की वस्तु को नौ सौ बीस रुपये में बेचा जाएगा तो देखिए रुपए में एक सौ बीस रुपये लाभ होगा। लेकिन देखिए अगर प्रतिशत में बात करें तो वह होगा पंद्रह प्रतिशत की।
तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरा प्रश्न है, एक वस्तु को पाँच सौ रुपये में खरीद कर साढ़े तीन सौ रुपये में बेचा गया, तो हानि प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए आपको सबसे पहले हानि को निकालना होगा। देखिए हानि को निकालने के लिए आपको बड़ा संख्या में से छोटा संख्या को घटाना है। यानी देखिए हम लोग पाँच सौ में से साढ़े तीन सौ को घटाएंगे। देखिए अगर आप हानि का फार्मूला जानना चाहते हैं तो इसका फार्मूला होता है क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। अब देखिए हम लोग पाँच सौ में से साढ़े तीन सौ को घटाएंगे। देखिए यह बचेगा डेढ़ सौ रुपये, यानी देखिए डेढ़ सौ रुपये का हानि हुआ है। अब देखिए हम लोग यहाँ से हानि की प्रतिशत को निकालेंगे। देखिए हानि प्रतिशत का फार्मूला होता है हानि गुना सौ और इसके बटा में होता है क्रय मूल्य। देखिए यह फार्मूला होता है हानि प्रतिशत का। अगर देखिए लाभ प्रतिशत का फार्मूला होगा तो यहाँ पर होगा लाभ गुना सौ बटा क्रय मूल्य। अगर देखिए हानि प्रतिशत का फार्मूला होगा तो यहाँ पर होगा हानि गुना सौ बटा क्रय मूल्य। देखिए हानि यहाँ पर निकल कर के आया है वह है डेढ़ सौ रुपये और यहाँ पर देखिए गुना में है सौ और देखिए इसके बटा में लिखना है क्रय मूल्य को। देखिए क्रय मूल्य यहाँ पर दिया हुआ है वह है पाँच सौ। देखिए सौ से पाँच सौ को काटे, यह कटेगा पाँच बार में। अब देखिए हम लोग पाँच से डेढ़ सौ को काटेंगे, पाँच से पंद्रह को काटे, यह कटेगा तीन बार में। इसके अंत में जीरो है तो यहाँ पर जीरो लग जाएगा। यानी देखिए हानि प्रतिशत कितना निकल करके आया, वह आ गया तीस प्रतिशत की। यानी देखिए पाँच सौ रुपये की कोई वस्तु है उसको साढ़े तीन सौ रुपये में बेचा गया है, तो देखिए रुपए में जो हानि होगा वह होगा डेढ़ सौ रुपये। अगर प्रतिशत में बात करें तो वह होगा तीस प्रतिशत की। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो इस तरह का labh aur hani की प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है।